नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे मुफ्त स्मार्टफोन योजना स्काई के बारे में और इनसे जुड़े हुए कुछ सवालों को जानेंगे जिनका हमें आवश्यकता होगी जिस समय हम फॉर्म भरेंगे या जिस समय हम अपने स्मार्टफोन या सिम के लिए आवेदन करेंगे। तो ये जो योजना है, यह योजना बनी है, इसके आधार पर लगभग पचपन लाख स्मार्टफोन मुफ्त में बांटे जाएंगे। साथ ही उसमें जियो का सिम भी होगा, माइक्रोमैक्स का फ़ोन होगा और जियो का सिम होगा। तो इस योजना से संबंधित जो सारे दस्तावेज हैं वे हमें उपलब्ध कराने होंगे। जहाँ पर आवेदन किया जाएगा वहाँ पे नोडल ऑफिसर उपलब्ध होंगे, वे आपके आवेदन को जमा करेंगे। इस योजना में स्मार्टफोन मिलेगा कि नहीं, तो ये जो फ़ोन है वह सबसे पहले ऐसे गांव में बांटा जाएगा जहां पर एक हज़ार से अधिक की जनसंख्या है या मोबाइल का कवरेज पूर्ण या आंशिक रूप से उपलब्ध है। ये 2017-18 और 18-19 में बांटा जाएगा और 2019-20 में 1000 से कम जनसंख्या वाले ऐसे गांव जहां पर मोबाइल कवरेज नहीं है वहां पर मोबाइल टावरों को लगाया जाएगा और उसके बाद फिर ग्रामीण परिवारों को स्मार्टफोन वितरित किया जाएगा। इस योजना में फॉर्म को भरते समय कुछ ऐसे सवाल हैं जो कि हमारे सामने उपस्थित होते हैं जिनका हमें जवाब चाहिए और उसी के आधार पर फॉर्म को भरा जाएगा। तो ये सवाल किस प्रकार के होते हैं, देखिए। यदि कोई महाविद्यालय का छात्र है तो क्या अंतिम वर्ष के छात्र को स्मार्टफोन मिलेगा? तो इसमें जो स्मार्टफोन प्रदान करना है वे छात्र ऐसे होंगे जो कि अगले सत्र में कॉलेज की पढ़ाई करेंगे, अर्थात जिन छात्रों ने कॉलेज के अंतिम वर्ष का परीक्षा दे दिया है उन्हें यह स्मार्टफोन नहीं मिलेगा। जो छात्र अभी प्रीवियस में हैं और फाइनल में जाने वाले हैं उन्हें यह स्मार्टफोन मिलेगा। तो जो अंतिम वर्ष के छात्र हैं उन्हें स्मार्टफोन नहीं मिलेगा जो कि परीक्षा दे चुके हैं और जो अभी पढ़ने वाले हैं, अर्थात जुलाई 18 से जिनका क्लास प्रारंभ होगा उन्हें यह फ़ोन मिलेगा। साथ ही जो पत्राचार के छात्र हैं उनको यह फ़ोन नहीं मिलेगा। अगला सवाल है, अगर किसी बीपीएल परिवार के सदस्य को सरकारी नौकरी मिल जाती है तो क्या स्मार्टफोन मिलेगा? तो जो बीपीएल परिवार के सदस्य जिनका नाम सूची में जुड़ा है 2002 में, 2007 में, जो सूची में नाम अगर जुड़ा हुआ है तो उस परिवार को स्मार्टफोन मिलेगा। अगर आधार कार्ड है, आधार कार्ड में नाम गलत लिखा है तो आवेदन किस नाम से करना है? जो स्काई मोबाइल बांटे जाएंगे और जो जियो का सिम है उसका ऑथेंटिकेशन अर्थात प्रमाणन जो होगा वह ई के वाई सी के द्वारा होगा। तो जो नाम आधार कार्ड में लिखा होगा वही लिखना है। यदि आधार कार्ड में नाम में स्पेलिंग में कुछ प्रॉब्लम है तो भी आवेदन करते वक्त उस स्पेलिंग मिस्टेक के साथ आवेदन करना है। साथ ही आपको सलाह दी जाती है कि यदि आधार कार्ड में आपका नाम गलत लिखा है तो आप अपने निकट के चॉइस सेंटर या जिला स्तर के सेंटर में जाकर अपना नाम सुधारने के लिए आवेदन कर दीजिए।
लेकिन अभी क्योंकि आवेदन भरने की समय सीमा बहुत कम है, इस कारण आपको आवेदन जो नाम गलत है उसके आधार पर ही करना होगा। अर्थात आधार कार्ड में जो नाम की स्पेलिंग लिखी होगी हिंदी में और अंग्रेजी में, वैसा ही आवेदन आपको करना है। यदि परिवार का कोई सदस्य उपलब्ध नहीं है तो आधार सहमति के लिए क्या करना होगा? आप देखेंगे फॉर्म में एक कॉलम दिया है जिसमें आधार नंबर मांगे गए हैं परिवार के सभी सदस्यों के, साथ ही उनमें उनका साइन या अंगूठे का निशान मांगा गया है। तो यदि कोई सदस्य नहीं है तो ज़रूरी नहीं है कि उसका साइन करना है, उसको छोड़कर भी काम चलाया जा सकता है। लेकिन जो मुखिया है या जिसके नाम पे फ़ोन मिलना है उनका साइन या अंगूठे का निशान आवश्यक है। अर्थात यदि आपके परिवार का कोई सदस्य उपलब्ध नहीं है लेकिन वह आपके परिवार का सदस्य है तो उसका आधार नंबर फॉर्म में एंटर अवश्य करिए और जो साइन या अंगूठे का निशान है उस जगह को खाली छोड़ दीजिए। क्या स्काई फॉर्म की फोटो कॉपी में जानकारी भरकर आवेदन कर सकती हैं? एक सवाल यह भी है। तो जो स्काई फॉर्म है उसका सिर्फ कलर्ड प्रिंट निकला हुआ आवेदन ही मान्य होगा, फोटो कॉपी करके उसमें जानकारी नहीं भरना है। नोडल ऑफिसर आपको कलर फोटो कॉपी देंगे, उसका जो फॉर्म है उसे आपको भरना है, अपने आधार पर फोटो कॉपी करके जानकारी भरकर जमा नहीं करना है। अगर किसी परिवार के सदस्य या मुखिया की मृत्यु हो गई है तो आवेदन कैसे करता है? परिवार की जो परिभाषा होती है उसके आधार पर जो वर्तमान में सदस्य हैं उनको ही मानकर एक परिवार उसके आधार पर आवेदन करना है। यदि परिवार के किसी सदस्य या मुखिया की मृत्यु हो गई है तो उसके आधार नंबर और जानकारी को प्रविष्ट नहीं करना है आवेदन में, और जो वर्तमान सदस्य हैं उनके नाम की प्रविष्टि करके आवेदन करना है। राज्य का कोई छात्र राज्य के बाहर या किसी कॉलेज में पढ़ाई करता है तो उसे स्मार्टफोन मिलेगा क्या? यदि राज्य का कोई छात्र दूसरे राज्य में, दूसरे राज्य के कॉलेज इत्यादि से पढ़ रहा है तो उसे यह स्मार्टफोन नहीं मिलेगा। यदि वह राज्य में किसी विश्वविद्यालय से अधिकृत कॉलेज का नियमित छात्र है तो ही उसे स्मार्टफोन मिलेगा। ये तो हो गई आवेदन से जुड़ी हुई कुछ बातें। मैं आपको आवेदन के दिखाकर उसमें कुछ चीज़ें भी बताऊंगा। देखिए, जो आवेदन आपका जो स्मार्टफोन है, जो ग्रामीण या शहरी लोग हैं उनको जो फ़ोन मिलेगा वह होगा माइक्रोमैक्स भारत टू प्लस। यह फ़ोन एंड्रॉयड सेवन पॉइंट ज़ीरो वर्जन वाला है, फोर जी बी की इसमें मेमोरी है और वन जी बी का रैम है। जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं उस प्रकार का यह फ़ोन होगा।
अब फॉर्म देखिए, ये जो फॉर्म आप देख रहे हैं, यह ग्रामीण और शहरी लाभार्थियों को इसमें आवेदन करना है। इसमें नाम, टीन नंबर, जन्मतिथि, वर्ग डालना है, आ, मकान क्रमांक डालना है, गांव का पता डालना है, पिन कोड डालना है आपका, आपके बैंक के खाते है अगर बैंक में कहीं पे, तो ये जो जानकारी है ये उस व्यक्ति के लिए है परिवार के जिसको सिम और स्मार्टफोन दिया जाना है। परिवार का मुखिया कोई और भी हो सकता है, लेकिन जिसका भी नाम दर्ज कराना है स्मार्टफोन और सिम के लिए उसके नाम को इसमें एंटर करना पड़ेगा। बाकी सदस्यों का नाम क्रमांक छः में आ जाएगा। यहाँ पर परिवार का विवरण एवं आधार सहमति और परिवार का मुख्य व्यवसाय, अर्थात परिवार क्या व्यवसाय करता है मुख्यतः, तो ये डाल सकते हैं यहाँ पे। और इसके बाद मैं प्रमाणित करता हूँ कि फॉर्म दी गई जानकारी सत्य है तथा सत्य जानकारी के मैं जिम्मेदार रहूँगा। दिनांक डालना है और आवेदन में साइन करना है। साथ ही नीचे में जो पंजीकरण पावती है उसमें भी पूरी जानकारी भरना है। और जब फॉर्म जमा करेंगे तो इस हिस्से को काट कर अपने पास रख लेंगे। जब फ़ोन का वितरण किया जाएगा तब यह काम आएगा पर्ची, पंजीकरण पावती। इस फॉर्म के पीछे साइड में और जानकारी दी है कि आवेदन कैसे भरना है, ये पूरे डिटेल दिए हुए हैं। नाम कैसे भरना है, नाम को हमेशा ध्यान रखिए कि जो नाम आधार कार्ड में लिखा है वैसे ही भरना है। यदि आधार कार्ड में नाम गलत लिखा हुआ है तो उसी प्रकार से भरना है, क्योंकि ये मिलान होगा ई के वाई सी से। तो उस समय यह आवश्यक है कि आपका नाम और आधार में लिखा हुआ नाम दोनों समान हो। इसके साथ ही कुछ और इसमें निर्देश हैं जो कि यहाँ आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे, नाम कैसे भरना है, प्रथम नाम, मध्य नाम, उपनाम, इस प्रकार से जो एस का एस का टीन नंबर है वह डालना है, उनतीस अंक की जो है जन्मतिथि डालना है, D D M M Y Y Y के फॉर्मेट अर्थात दिनांक के दो स्थान, महीने के दो स्थान और अंत में साल के चार स्थान। इसी प्रकार पता पूरा भरना है, जिस पते पर आपका आधार कार्ड का पता दर्ज है या आप जहां पर रहते हैं वर्तमान में। बैंक खाता अगर है तो उसकी जानकारी डालेंगे और अगर नहीं है तो नहीं में साइन क्लिक करेंगे। और फिर इसमें अपना अगर आपके पास बैंक खाता है तो आपको पासबुक की फ़ोटोकॉपी डालना है, आपको अपना आधार का कार्ड का फ़ोटोकॉपी डालना है इस प्रकार से, और यदि स्मार्ट कार्ड है तो उसका नंबर भी दर्ज कराना है। घरेलू विवरण देना है, सारे जो PDS card, MNREGA card, smart card है तो उनकी जानकारी देना है और इनकी एक फ़ोटोकॉपी लगाना है अगर आपके पास इन ये डॉक्यूमेंट्स हैं तो आपके परिवार के। साथ ही आप यहाँ पर देख रहे हैं संबंधों की परिभाषा दी गई है कि कौन-कौन से संबंध यहाँ पर लिखने हैं। साथ ही परिवार का विवरण डालना है।
क्रम संख्या एक में आवेदक, क्रम संख्या दो में परिवार का प्रमुख, क्रम संख्या तीन से छः तक परिवार के अन्य सदस्य, इस प्रकार से। तो क्रमांक वन पे आवेदक का नाम लिखना है आपको। ऊपर भी आपको इसमें नाम लिखना है और आवेदक का नाम नीचे भी लिखना है, दो बार आएगा, जिसके नाम पे सिम और स्मार्टफोन होगा। मेल फीमेल डालना है, उम्र की जानकारी भरना है आज की स्थिति में, एक जून 2018 की स्थिति में। और इनका क्या संबंध है परिवार प्रमुख से। आधार नंबर डालना है और अंगूठे हस्ताक्षर का निशान करना है। यदि सदस्य नहीं है वहाँ पर तो साइन की आवश्यकता नहीं है, लेकिन जिनके नाम पे फ़ोन सिम मिलना है उनका हस्ताक्षर या अंगूठे का निशान अवश्य होना चाहिए। साथ ही दस्तावेज जो हैं वे पहचान प्रमाणित करने वाले दस्तावेज, इनमें से कोई एक दस्तावेज, पैन कार्ड, यदि आधार कार्ड है तो नहीं लगेगा, और यदि आधार कार्ड नहीं है तो PAN card, voter ID card, passport, arms licence, ये सभी डॉक्यूमेंट्स जो यहाँ पे दिए हुए हैं वो लगेंगे। इसके बाद पंजीकरण पावती को अपने पास रख लेना है और जब वितरण होगा उस समय इसको उपलब्ध कराना है। इसके साथ ही कॉलेज के जो छात्र हैं उनको जो फ़ोन मिलेगा वह होगा माइक्रोमैक्स भारत फोर। यह फ़ोन मिलेगा जिसमें सोलह जी बी का मेमोरी है, टू जी बी रैम है, पाँच इंच का स्क्रीन है और आठ एम पी का फ्रंट कैमरा और फाइव एम पी का रियर कैमरा है, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वह फ़ोन मिलेगा। तो इसको फॉर्म भरना है कॉलेज के छात्रों को, जो आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे यह ग्रीन कलर का फॉर्म है, इसे भरना है कॉलेज के छात्रों में, जिसमें छात्र छात्रा को नाम डालना है, अपना एनरोलमेंट नंबर डालना है। ये आवेदन जो है वे अभी जो कॉलेज के छात्र वर्तमान में पढ़ रहे हैं उन्हें आवेदन करना है। जो छात्र फाइनल की परीक्षा दे चुके हैं वह उन्हें फ़ोन नहीं मिलेगा, इसलिए वे आवेदन नहीं करेंगे। बाकी छात्र आवेदन करेंगे और जो नए छात्र बारहवीं से पढ़ के अभी कॉलेज में आने वाले हैं उनके लिए बाद में यह प्रक्रिया होगी, तब उनको अपना आवेदन दर्ज कराना पड़ेगा। इस आवेदन में voter card, PAN card, driving licence, जन्मतिथि, वर्ग, ये सब डालना है। अगर खाता है बैंक में तो बैंक खाते की जानकारी डालना है, कॉलेज का नाम डालना है और पाठ्यक्रम का वर्ष डालना है कि वह कौन से वर्ष का छात्र है, प्रथम, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थ। अर्थात कुछ कॉलेजों में जैसे बीएससी इत्यादि में तीन साल के कोर्स होते हैं तो प्रथम, द्वितीय, तृतीय आएगा और बीटेक इत्यादि में चार साल के कोर्स होते हैं तो उस प्रकार से आएगा कि कौन से वर्ष का वह छात्र है। साथ ही इसमें प्रमाणित करते हुए अपना हस्ताक्षर करना है और आधार सहमति देना है कि क्या मैं अपने आधार को छत्तीसगढ़ संचार क्रांति योजना एवं डिजी लॉकर का उपयोग एवं मेरी पहचान का सत्यापन करने हेतु छत्तीसगढ़ शासन इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी विभाग छत्तीसगढ़ शासन को अनुमति देता हूँ। यह करके ये जो पावती है उस हिस्से में भी जानकारी डालना है और फिर पावती को फॉर्म जमा करने के बाद अपने पास सुरक्षित रखना है। यह वितरण के समय काम आएगा। यह फॉर्म के दूसरे पेज पर दी हुई जानकारी है।
निर्देश हैं जो वे आप ध्यान से पढ़ेंगे और यदि कुछ समस्या आती है तो वहाँ उपलब्ध नोडल ऑफिसर से बात करके अपनी समस्या का समाधान कर लेंगे। वैसे यह फॉर्म अपने आप में पूर्ण है, इसको आप पूरा पढ़ेंगे तो आपको जानकारी पूरी मिल जाएगी कि किस प्रकार आपको भरना है। साथ ही इसमें ध्यान दीजिए, जो नाम है आपका वह आप आधार कार्ड में दिए हुए नाम के आधार पर रखेंगे। ये कुछ और निर्देश हैं जो कि पहले निर्देश से मिलते हुए हैं। पाठ्यक्रम का वर्ष आपको डालना है, आधार सहमति डालना है, पावती रखना है। स्काई योजना के लिए आज के लिए इतना ही साथियों। आपसे अनुरोध है कि आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक पे क्लिक अवश्य करिएगा। साथ ही अपना सहयोग और मार्गदर्शन में प्रदान करते रहिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बटन आपको नीचे में दिया हुआ है, जिस पे क्लिक करते ही आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे और हमारे नए अपडेट्स और वीडियो आपको मिलते रहेंगे, आपको जानकारी मिलती रहेगी। साथ ही और लोगों को भी जोड़िए और इस योजना का लाभ उठाइए। आज के लिए इतने ही साथियों, नमस्कार, धन्यवाद।